कृषि एवं प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण के आंकड़ों से ज्ञात होता है कि पिछले साल के मुकाबले चालू वित्त वर्ष के शुरुआती छह महीने में भारत से बासमती चावल के निर्यात में तो शानदार बढ़ोतरी हुई है, मगर गैर बासमती चावल के शिपमेंट में जोरदार गिरावट आ गई। इसका प्रमुख कारण सफ़ेद चावल के व्यापारिक निर्यात पर प्रतिबंध लगा होना था। एपीडा के आंकड़ों के अनुसार अप्रैल सितंबर 2023 में देश से तेईस दशमलव शून्य आठ लाख टन बासमती चावल का निर्यात हुआ था, जो वर्ष 2024 में इन्हीं महीनों चार लाख टन से ज्यादा बढ़कर सत्ताईस दशमलव दो शून्य लाख टन पर पहुंच गया है, जिसके चलते बासमती चावल की निर्यात आय भी समीक्षाधीन अवधि में दो दशमलव पाँच नौ अरब डॉलर से दस दशमलव आठ शून्य प्रतिशत बढ़कर दो दशमलव आठ सात अरब डॉलर पर पहुंच। निर्यातकों के मुताबिक निर्यात ऑफर मूल्य में कमी आने के कारण बासमती चावल की निर्यात आय में सीमित बढ़ोतरी हुई है। जहां तक गैर बासमती या सामान्य चावल की बात है तो इसकी निर्यात मांग एवं आमदनी में जोरदार गिरावट दर्ज की गई है। पिछले साल अप्रैल सितंबर में भारत से अड़सठ दशमलव आठ एक लाख टन सामान्य चावल का निर्यात हुआ था, जो चालू वर्ष की समान अवधि में लुढ़क कर छियालीस दशमलव पाँच दो लाख टन पर सिमट गया। लेकिन औसत इकाई ऑफर मूल्य ऊंचा रहने से निर्यात आय में इसके अनुरूप जबरदस्त गिरावट नहीं आ। फिर भी सामान्य चावल की निर्यात आय पिछले साल के दो सौ सत्तर दशमलव सात शून्य करोड़ से सोलह दशमलव आठ चार प्रतिशत घटकर चालू वर्ष में दो सौ पच्चीस दशमलव एक शून्य करोड़ डॉलर रह गया। अब सरकार ने सफ़ेद चावल का निर्यात पूरी तरह खोल दिया है और सेला चावल पर लगे निर्यात शुल्क को भी हटा दिया है। इतना ही नहीं बल्कि बासमती चावल के लिए नियत 950 डॉलर प्रति टन के न्यूनतम निर्यात मूल्य को भी वापस के लिए, जिसके चलते अक्टूबर 2024 से मार्च 2025 की दूसरी छमाही के दौरान भारतीय चावल के निर्यात में शानदार बढ़ोतरी होने के आसार है। अंतर्राष्ट्रीय निर्यात बाजार में भारतीय चावल प्रतिस्पर्धी मूल्य पर उपलब्ध। Bureau report, Market Times TV.